जब भी हम portrait का reference देखते हैं और उसका final result देखते हैं तो उसके बीच का process क्या होता है आज मैं आपको बताने वाला हूँ portrait हमारा straight है और एक circle जो है इंडिकेट करता है face का size उसके अंदर हमें चार ड्रॉ करने होते हैं lines और उन lines के बीच में हमें ड्रॉ करना है दो और लाइन जो कि इंडिकेट करता है आपको eyes, lips और one eye का size होता है वही second eye का size होता है और gap का size भी वन आई होता है तो जहां से eyes start होता है nose भी वही से start होता है और जहां पे eyeball start होता है वहां पे lips हमारा start होता है तो वही same process को हमें paper भी बनाना है जैसे आपने देख लिया ना कि exact size जो है हमें यहां पे बना लेना है paper पे और फिर जितने भी alignment हम लोगों ने बनाया ना तो उसको erase कर लेना है और उसके बाद का तो हमे से blending करतेंगे tissue paper से तो जो हम लोगों ने start किया था reference से वह हमारा final result यहां पे आ चुका है वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएगे का और चैनल के नए हैं तो subscribe ज़रूर कीजिए